हेलो इवर्स, आज हम साबुदाने की खीर बनाएंगे, वो भी बिना चीनी की वरत के दिनों में इस खीर को खाने के बाद आपका एनरजी लेविल बिल्कुल भी कम नहीं होगा और आप अपने सभी काम अच्छे से करवाएंगे और आपको बहुत देर तक भूब भी नहीं लगेगे खीर बनाने के लिए सबसे पहले दूद को बाल लिजे अगर आपको बहुत क्रीमी और मलाईदार खीर चाहिए तो फिर आप फुल क्रीम मिल्क लेजे उसकी खीर बनाईए नहीं तो आप टोन मिल्क से भी खीर बना सकते हैं कुछ नों को गाय या भैंस का दूद सूट नहीं करता तो फिर आप साबुदाने की खीर बादाम या मुंफली के दूद से बना सकते हैं दूद को तब तक पकाना है जब तक की दूद गढ़ाना हो जाए आपको अगर खीर में मिल्कमेट डालना हो तो वो भी डाल सकते हैं इससे खीर का टेस्ट दोगुना बढ़ जाएगा आप चाहें तो इस खीर को पॉडर वाले दूद से भी बना सकते हैं दूद हड्डियों को मजबूत करता है और हमारे दातों को मजबूत बनाता है जो हमारे पूरवश थे वो दूद दही खुब खाते थे और उनके दान लंबी उमर तक रहते थे लेकिन आजकल बहुत कम उमर में दात खराब हो जाते हैं क्योंकि अब दूद की जगा फास फूर ने ले लिए है जो की हमारी सिहत के लिए बहुत नुकसान दे है दूद कब्ज को दूर करता है बाड़ी को ताकत देता है दूद पीने से मांसिक तनाव खत्म हो जाता है अगर रात में सोने से एक घंटा पहले दूद पिया जाए तो रात में नीद बहुत अच्छे आएगी इसलिए हमें अपने खाने में दूद का इस्तिमाल जरूर करना चाहिए आप साबुदाने को अच्छे से धुलने और उसे तीन घंटा पहले पानी में भिगो दे जिससे की साबुदाना फूल जाए अब मैंने साबुदाना डाल दिया है इसे अच्छे से चलाईए साबुदाना बहुत गाड़ा होता है जिससे की दूद में जब मिल जाता है तो इससे और क्रीमी फ्लेवर आ जाता है इसे अच्छे से चलाईए और लगातार चलाते रहिए साबुदाने की खीर बहुत साबुदाना खाने से इनेमिया की समस्या दूर होती है ये हाई ब्लेट प्रेशर को कंट्रोल में रखता है साबुदाना खाने के बाद एनरजी लेविल काफी बढ़ जाता है और हम अपने घर के सारे काम आसानी से कर सकते हैं कि क्योंकि हमें अनाज खाने के आदत होती है अगर अनाज नहीं मिलता है तो बहुत कमजोरी का एहसास होता है अभ इसमें खजू डाल दीजी बैंने चीनी का इस्तेमाल नहीं किया है अगर आप चाहें तो चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन खजूर में बहुत ताकत होती है, ख़जूर में बहुत ताकत होती है, यह बिना चीनी की मिठाई मानी जाती है, अगर आप चाहें तो बादाम, आखोट, जो भी ड्राइफ रूट आपको पसंदो वो डाल सकते हैं, आप छोटी इलाईशी डाल दीजे, छोटी इलाई वरत के दिनों में खजूर अगर डालेंगे, तो इससे हमारी भूब भी मिटेगी, और हमें ताकत भी मिलेगी, अब यह देखें, साबुदाने की खिर गाड़ी हो चुकी, बस इसे थोड़ा सा और पकाना है, और यह खिर बनकर तयार हो जाएगी, इसमें सभी चीजे ताकत पकाना है, तो बस इसको देख लिजे कि जैसे साबुदाने का कलर बिलकुल शीशे की तरह से हो जाए, तो समझ लिजे कि साबुदाना पक चुका है, यही इसको देखने का अच्छा तरीका है, क्योंकि हम लोग जब छोटे थे और जब स्कूल में सिखाया जाता था कि साब तेस्ती खीर दिख रही है अगर आप इस खीर को सुबा के नाश्टे में खाएंगे तो आपको 4-5 गंटे तक भूख नहीं लगेगी और अपने आप सारे काम फटाफट निप्टा सकते हैं क्योंकि हम लेडिस के उपर बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं ऐसा तो नहीं हो होता किवरत हैं और चुपचा बैठे हैं कोई काम नहीं कर रहे हैं हमें सारे काम करने पड़ते हैं इस खीर को खाईए और अपने घर के सारे काम पटाफट कीजिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूले थैंक यू कर दो